उहां का जो स्तीटी है काफी शिंटनिया हैं लेकिन हमारा एतना ही विश्वाज है कि प्रधान मंत्री जी जरूर बंगलाडेश का सरकार का साथ या जो भी डिप्लोमेटिक सैनल्स है उसमें काम करेगा और धीरे धीरे स्तीटी सुधरेगा लेकिन फिलहाल हालत बहुत खराब है और एतना खराब है कि बोला भी नहीं जा सकता है जो कॉंग्रेश है आप देखिए प्रियंका गांधी और कॉंग्रेश फैब जो परिबार है उन्होंने गाजा के लिए कितना बार तुईट किया है लास्ट दो तिन महिना में आप देखे गाजा के लिए टुईट करना गाजा का अलप संख को के लिए धरना पदर्शन करना अब पूरा तमाम जो कॉंग्रेश और उनका इको सिस्टेम को देखिए कि गाजा के लिए कतना हंगामा किया हाला कि गाजा में जो हुआ था वो टेरोरिस्ट एक्टिविटी था और जो भी हो रहा है ये एंटी टेरोरिस्ट करवार हो रहा है लेकिन बांगलाडेश का हिंडू के लिए ये कॉंग्रेश लोग केतना बार तुईट किया केतना बार धरना पदर्शन किया आज जो कॉंग्रेश है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कही भी मुसल्मानों का तकलिव होगा तो हम है लेकिन हिंडू का तकलिव है हम नहीं है हम खाली हिंडू का बीच में हिंडू को जातिव में तोड़ने का काम ही हमारा मक्षद है बाकी और हमारा कुछ लक्स नहीं है हिंडू अगर मर भी जाए गाजा के लिए मैं पसीज बार तुईट करूँगा लेकिन बंगलाडेश का हिंडू के लिए एक बार भी में रोने का काम नहीं करूंगा एही कॉंग्रेस है क्या बता नहीं आप भी खुद अगर मैं पता नहीं अगर आप हिंडू है तो आप भी समझ लीजिए ये पीरा कैसा है देखिए अभी भारत सरकार ने ये इजाज़त नहीं दिया है कि आप बोर्डर में किसी को लीजिए किसले तब समझ सा समाधान नहीं होगा आप तो एक रो डो कर लोगों को ले नहीं सकते हो समाधान उसी में है कि हमें पूरा डिप्लोमेटिक सैनल से काम करते हुए बंगलाडेश में ही उनको सिकरोती देने का काम करे और इस बिशाय में भारत सरकार जो ब्यवस्ता लेगे स्टेट गौर्मेन उनको ही फॉलो करेगा हमारा कुछ अपना ब्यवस्ता उसमें नहीं होगा देखे मैंने ये दिखाया बंगलाडेश में 51 और 2024 ये जो तमाम समय हुआ उसमें बंगलाडेश में हिंडू का संखा 33 परसेंट से घट के आथ प्रतिशद हुआ लेकिन लोग बोलते हैं कि बंगलाडेश में हिंडू कम हुआ है अगर ओही आखरा आप बेंगल असाम और जारखान में डाल देते हो हमारा इहां में भी ओही परसेंटेज में हिंडू घाता है हिंडू का संखा घाता है तो मैंने असाम और बंगलादेश का कॉंपरेजन दिया एकी समय में बंगलादेश में 13% हिंडू घाता है और असाम में 9% हिंडू घाते है मतलब देश में जो demographic shift है demographic का परिवर्टन है वो कैसे एक भोगोल में कि ये बंगलादेश है इसलिए उहा हुआ है इंडिया में नहीं होगा ऐसा नहीं है पूरा जो इस्तान सेक्टर है बंगलादेश से साटे हुए हर जगा में ये हिंडू सीफ्ट हो रहा है हिंडू का संखा कम होते जा रहा है